अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं असद अली और आप देख रहे हैं Asad Ali TV. दोस्तों आज की वीडियो का टॉपिक है कि क्या ptcl का जो 150 Mbps का कनेक्शन है वो लगवाना चाहिए या नहीं। आज की वीडियो में मैं आपको ptcl की 150 Mbps स्पीड का जो रिव्यू भी करूंगा और टेस्ट भी करके दिखाऊंगा कि ptcl का जो 150 Mbps का वाईफाई कनेक्शन है वो कितनी स्पीड आपको पास करेगा और क्या प्रॉपर आपके मोबाइल पर 150 Mbps की स्पीड मिल पाएगी भी या नहीं, या कितनी देर में आप किसी भी फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं या अपलोड कर सकते हैं। तो ये सारी बातें जो है वो मैं बताऊंगा और साथ में ये भी बताऊंगा कि ptcl की 150 Mbps स्पीड जो मैंने ले रखी है उसका जो बिल है वो कितना आता है। मैं आपको प्रॉपर बिल दिखाऊंगा, कितने टैक्सीज हैं, कितना इंटरनेट का जो है वो ख़र्चा है, कितना लैंडलाइन आ रहा है, सारा कुछ मैं आपको जो है वो इसमें आपको बिल को ब्रेक डाउन करूंगा, दिखाऊंगा। और इसके अलावा मैं आपको ये भी बताऊंगा कि 150 Mbps की स्पीड को रिसीव करने के लिए कौन सा मैंने जो है अपने घर में राउटर लगा रखा है। ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले एक ही रिक्वेस्ट किया करते हैं यार, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, लाइक करना बिल्कुल फ्री है। और अगर आपने हमारे चैनल Asad Ali TV को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और घंटी के निशान को प्रेस करके नोटिफिकेशंस को भी ऑन ज़रूर कर लें। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि 150 Mbps की जो स्पीड है ये मैंने ptcl के फाइबर ऑप्टिक्स जो कनेक्शन है उस पर रिसीव की है, ली है। यानी कि मेरे पास ptcl की फाइबर ऑप्टिक्स की जो केबल है वो डली हुई है। और सबसे ज़्यादा जो इन्फॉर्मेटिव बात मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि ptcl आपको फाइबर ऑप्टिक्स के बगैर 100 Mbps तक का भी कनेक्शन नहीं देता, बल्कि 50 Mbps तक का कनेक्शन भी फाइबर के बगैर लेना मुमकिन नहीं है। यानी अगर आपके एरिया में कॉपर टेक्नोलॉजी है, यानी कॉपर वाली जो पुरानी वो टेक्नोलॉजी, वो जो बोसीदा घटिया टेक्नोलॉजी है कॉपर वाली, वही अगर ptcl अभी भी यूज़ कर रहा है तो उस पर तो मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आप 30 MB की स्पीड भी प्रॉपर सही तरीके से नहीं ले पाएंगे। उस पर सिर्फ यही है कि 4 MB का कनेक्शन, 8 MB का कनेक्शन अगर आप यूज़ कर रहे हैं कॉपर टेक्नोलॉजी पे तो वो ठीक है, लेकिन मैं कभी भी आपको रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप उस पर 20, 30, 40, 50 MB का कनेक्शन लें, क्योंकि कभी भी कॉपर टेक्नोलॉजी जो है वो हाई स्पीड्स को जो है वो पास नहीं कर पाती। और थोड़ी सी बारिश होती है, कॉपर पे नमी आ जाती है, तो कॉपर पे जंग लग जाता है, तो कभी कॉपर पे कार्बन आ जाती है, तो आपकी जो स्पीड है वो पास ही नहीं होती, क्योंकि कॉपर टेक्नोलॉजी जो है वो फाइबर के मुकाबले में कह लेंगे सैकड़ों नहीं बल्कि हज़ारों गुना कम स्पीड सिर्फ पास करती है। तो इससे ये साबित होता है, जो समझने वाली बात है कि अगर आपके एरिया में ptcl अगर आपको फाइबर ऑप्टिक्स की सर्विस प्रोवाइड कर रहा है देन ही जो है वो आप ptcl को यूज़ करें, नहीं तो ptcl को टाटा बाय बाय कह दें, क्योंकि ptcl बहुत ज़्यादा तंग करता है कॉपर पे। मैंने काफ़ी साल कॉपर को यूज़ किया है और मैंने काफ़ी साल अब फाइबर को भी यूज़ किया है, मैं दोनों के फ़र्क को बखूबी जानता हूँ। तो सबसे पहले तो आप देखें क्या आप कॉपर तो नहीं यूज़ करें। अगर आप कॉपर यूज़ कर रहे हैं तो ptcl को आज ही उखाड़ के निकाल के अपने घर से बाहर फेंक दें, अगर आपके एरिया में फ़ाइबर नहीं है। हाँ, अगर आपके एरिया में ptcl के अलावा कोई ऑप्शन ही नहीं है फिर तो डेफिनेटली आपकी मजबूरी है। लेकिन अगर आप कॉपर यूज़ कर रहे हो और आपके एरिया में ये जो स्टॉर्म फाइबर है, नया टेल है, इस तरह की और बहुत सी जो सर्विसेज हैं ये मौजूद हैं, तो फिर आपको मैं ये मशवरा दूंगा कि आप आज ही ptcl को खैरबाद कह के उतार के कॉपर जैसी फजूल टेक्नोलॉजी को बाय बाय करके जो है वो आ, कोई भी फाइबर ऑप्टिक्स वाला जो इंटरनेट है लगवा सकते हैं, क्योंकि नया टेल जो है वो हंड्रेड परसेंट है ही फाइबर पे। इसी तरह जो स्टॉर्म फाइबर है उन्होंने अपनी सर्विस ही फाइबर ऑप्टिक्स से जो है वो स्टार्ट किया है। फाइबर ऑप्टिक्स में कभी प्रॉब्लम नहीं आता, फाइबर ऑप्टिक्स का जो इंटरनेट है उसमें कभी किसी किस्म की डिस्कनेक्शन नहीं आती। अब बात करते हैं कि क्या मैं सेटिस्फाई हूँ ptcl की डेढ़ सौ M B P S fibre optics वाली स्पीड से, तो जनाब बिल्कुल मैं हंड्रेड परसेंट सेटिस्फाइड हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको अपने मोबाइल फ़ोन पर speed test करके दिखा रहा हूँ ptcl के डेढ़ सौ एम बी पी एस कनेक्शन के साथ। और ये देखें, ये है speed test ओखला का। और अगर आप चेक कर सकते हैं कि जैसे ही मैंने speed test को स्टार्ट किया है तो फ़ौरन से जो स्पीड है वो डेढ़ सौ एम बी पी एस को टच कर रही है, ठीक है। तो ये एक बहुत ही शानदार कह लें कि एक स्पीड है जो कि मैं ले पा रहा हूँ, वो भी अपने मोबाइल फ़ोन पे। देखें सबसे ज़्यादा जो नोटेबल बात है वो ये है कि मैं मोबाइल फ़ोन पर जो है वो 145 एम बी पी एस की ये देखें डाउनलोडिंग स्पीड है वो मैंने ली है और अब अपलोडिंग स्पीड आई है। तो ये अगर आप टेस्ट रिजल्ट चेक करें तो डाउनलोडिंग स्पीड जो है 145 एम बी पी एस आई है, जबकि अपलोडिंग स्पीड जो है 158 एम बी पी एस की जो स्पीड है वो मुझे मिली है, यानी कि डाउनलोडिंग और अपलोडिंग स्पीड जो है वो लगभग बराबर मुझे मिल रही है। तो दोस्तों अब मैं अपने पीसी पर आपको speed test करके चेक करवाऊंगा। तो पीसी पर जो speed test I think उसके जो रिजल्ट्स हैं वो मोबाइल से ज़्यादा बेटर आएंगे, क्योंकि पीसी जो है हमेशा आपका जो है वायर्ड होता है, वायर कनेक्शन होता है पीसी के साथ। तो आप चेक कर सकते हैं पीसी पर जो डाउनलोडिंग स्पीड है वो तकरीबन 150 एम बी पी एस से ऊपर जो है वो हमें मिल रही है। और उसके बाद अपलोडिंग स्पीड की बारी आएगी तो अपलोडिंग स्पीड जो है वो भी मेरे ख्याल है कि डेढ़ सौ से ज़्यादा होगी। तो ये देखें अपलोडिंग स्पीड जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा जो है हमें मिल रही है। और ये पीसी पर मैं आपको speed test करके चेक करवा रहा हूँ। तो अपलोडिंग स्पीड जो पीसी पर है दोस्तों वो तकरीबन आप चेक कर सकते हैं कि फाइनल जो हमें मिली है वो 154 एम पी पी एस के करीब मिली है, जो कि एक बहुत ही शानदार स्पीड जो है वो आ, मिली है हमें। और दोस्तों अगर हम बिल की बात करें कि कितना बिल जो है मुझे चार्ज हो रहा है डेढ़ सौ एम बी पी एस स्पीड का, तो दोस्तों ये है बिल डेढ़ सौ एम बी पी एस स्पीड का। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा दूँ कि ये पिछले मंथ का बिल है जो कि बारह हज़ार छः सौ रुपया है। और अगर आप बारह हज़ार छः सौ रुपया जो बिल है डेढ़ सौ एम बी पी एस स्पीड का, तो अगर इसकी डिटेल चेक करें तो डिटेल में ये आप चेक कर सकते हो कि टोटल जो सर्विस चार्जेस हैं वो मिला के जो बिल है वो मुझे ninety five hundred forty eight rupees जो है वो पड़ा है। तो ये मुझे बंडल एक जो है वो ninety five hundred forty eight rupees का जो है वो ptcl चार्ज कर रहा है।
तो बाकी जो बिल है वो सारे टैक्सीज़ का बिल है और वो टैक्सीज़ कौन कौन से पड़े हैं। सर्विस टैक्स जो है मुझे सोलह सौ छियानवे रुपये पड़ा है, जबकि विद होल्डिंग टैक्स जो है वो तेरह सौ सत्तावन रुपये पड़ा है और टोटल बिल जो है टैक्सीज़ वगैरह मिला के जो है वो बारह हज़ार छः सौ रुपया बनता है डेढ़ सौ M B P S speed का, जो कि फैसलाबाद में जो है मुझे मिल रहा है ptcl का जो ये जो मुझे रेट चार्ज हो रहा है ये फैसलाबाद में फाइबर ऑप्टिक्स का मुझे चार्ज हो रहा है। मे बी कुछ सिटीज़ में थोड़ा बहुत टैरिफ का फ़र्क भी हो सकता है। और दोस्तों सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि जब आप डेढ़ सौ एम बी तक की स्पीड को यूज़ करोगे तो 150 एम बी पी एस की जो स्पीड होती है ये हाई स्पीड गिनी जाती है। तो इसके लिए आप अपने मोबाइल फ़ोन पर इसको अगर रिसीव करना चाह रहे हो तो आपको वाईफाई सिक्स टेक्नोलॉजी का जो कोई भी राउटर या एक्सेस पॉइंट है उसकी ज़रूरत पड़ेगी। जैसा कि मैं ये डीको जो है टीपी लिंक का इसको यूज़ कर रहा हूँ, ये मेरे पास मैश नेटवर्क को सपोर्ट करने वाले राउटर्स हैं, ये तीन का पेयर था मेरे पास। तो वाईफाई सिक्स टेक्नोलॉजी एक लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है जो कि ज़्यादा बैंडविड्थ जो है वो भेज सकती है। मसलन ये जो डीको है ये मॉडल, इसमें मैं थ्री थाउजेंड एम बी पी एस तक की जो स्पीड है वो भेज और रिसीव कर सकता हूँ, यानी ये तीन हज़ार एम बी पी एस तक की जो स्पीड है उसको ये सपोर्ट कर सकता है ये राउटर जो है। और ये थ्री का सेट है, यानी कि एक टाइम पर मैं तीन का मैश नेटवर्क बना सकता हूँ। मैश नेटवर्क से क्या मुराद है, जैसा कि इसके ऊपर लिखा भी हुआ है, मैश नेटवर्क से मुराद ये होती है दोस्तों कि ये तीनों आपस में कनेक्टेड रहेंगे, एक ही नेटवर्क शो करेंगे। मैं अगर मूव भी करता हूँ अपने घर में हर जगह, तो मैं एक के नेटवर्क से निकल के जब दूसरे नेटवर्क में जाऊँगा तो मुझे चेंज नहीं करना पड़ेगा और किसी किस्म का ग्लिच नहीं आएगा। मैं व्हाट्सएप कॉल कर रहा हूँ तो मेरी व्हाट्सएप कॉल नहीं कटेगी, ठीक है, और मुझे बार बार जो है वाईफाई नेटवर्क को चेंज करने की ज़रूरत नहीं पेश आएगी और मेरे पूरे घर में जो कवरेज है वो फुल रहेगी। तो इस तरह की टेक्नोलॉजी को मैश नेटवर्क भी कहते हैं। तो ये मैश टाइप नेटवर्क बनाते हैं और ये तीन का सेट है और ये वाईफाई सिक्स को भी सपोर्ट कर रहे हैं। तो साथ में मैं आपको इसलिए ये भी बताना चाह रहा था कि अगर आपके पास हाई स्पीड इंटरनेट लगा हुआ है आपके कंप्यूटर या लैपटॉप पर, आ, वो तो बेहतरीन चलेगा वाइड कनेक्शन के ज़रिए, यानी कि तार के ज़रिए, लेकिन अगर आप वाईफाई के ज़रिए इतनी ज़्यादा स्पीड को पूरी को रिसीव करना चाह रहे हैं तो आपके पास एक तो आपका मोबाइल अच्छा होना चाहिए और साथ में आपका जो राउटर है वो भी अच्छा लगा होना चाहिए। दोस्तों कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि आप कौन सा इंटरनेट यूज़ कर रहे हो, कौन सा internet service provider जो है आप यूज़ कर रहे हैं, क्या आप अपनी इंटरनेट कंपनी से खुश हैं? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। मिलते हैं जल्द नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।